आपको सीधे लिए चलते हैं लखनऊ प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
कंट्रोल रूम है हेल्थ डिपार्टमेंट का, जिसकी जिसके टेलीफोन का जो नंबर है, जिसके टेलीफोन का जो नंबर है वो 1800 180 51 45 है। हेल्पलाइन है हमारा कंट्रोल रूम में लगा हुआ। आप भी इस पर फ़ोन करके कोविड के बारे में सूचना प्राप्त कर सकते हैं, सलाह प्राप्त कर सकते हैं। इसी कंट्रोल रूम से हम निरंतर फ़ोन करते हैं जिनको अलर्ट जनरेट होते हैं आरोग्य सेतु में। इसके अलावा बड़े पैमाने पर सीएम हेल्पलाइन जिसका नंबर 1076 है, उससे भी निरंतर इन लोगों को फ़ोन किया जा रहा है। अब तक हम दो लाख एक हज़ार एक सौ सड़सठ लोगों को जिन्हें आरोग्य सेतु ऐप से अलर्ट जनरेट हुआ, उन्हें हम फ़ोन कर चुके हैं। सर्वेलेंस के कार्य में सत्ताईस हज़ार आठ सौ तैंतीस इलाकों में एक लाख चौंसठ हज़ार सात सौ अट्ठासी टीम दिवस के माध्यम से एक करोड़ उन्नीस लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ अड़तालीस घरों का सर्वेलेंस अभी तक किया गया है, जिसमें छः करोड़ ग्यारह लाख तैंतालीस हज़ार छप्पन लोग रहते हैं। इनका हमने अभी तक सर्वेलेंस किया है। जो भी कंटेनमेंट की एक्टिविटी हुई, हॉटस्पॉट्स बने, कंटेनमेंट जोन्स बने, तो जो हमारी लगातार गतिविधि चल रही है उसमें अभी तक इतना सर्वेलेंस किया गया, इतने व्यापक स्तर पर किया गया है। लेकिन आज जो मैं आपको एक महत्वपूर्ण आंकड़ा बताना चाहता हूं वो ये है कि आप जानते हैं कि हमने 2 जुलाई से मेरठ मंडल के सभी घरों के लिए हमने डोर टू डोर सर्वे का काम प्रारंभ किया था, जिसमें कि जो भी लक्षणात्मक व्यक्ति हैं या जिनको कोमॉर्बिडिटी है, जिनको कोई किडनी की बीमारी है या हार्ट की बीमारी है, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, उसको भी उसमें रिकॉर्ड किया जा रहा है। और यही कार्रवाई 5 जुलाई से प्रारंभ हुई थी प्रदेश के 17 अन्य मंडलों में। मेरठ मंडल का जो अभियान था वो 2 जुलाई से चलकर आज समाप्त हो रहा है 12 जुलाई को, और अन्य 17 मंडलों का जो हमारा अभियान है ये 5 जुलाई से प्रारंभ होकर के 15 जुलाई तक का है। अगर कोई घर छूट जाएगा तो उसको हम आगे एक दो दिन और बढ़ा करके उस हर घर को हम कंप्लीट करेंगे। अभी तक जो हाउस टू हाउस सर्वे किया गया उसके आंकड़े जो हमारे पास इकट्ठा हुए हैं कल तक के, वो इस प्रकार हैं। पांच लाख अट्ठासी हजार सात सौ उनसठ टीम दिवस के माध्यम से दो करोड़ इक्यावन लाख चौरानवे हजार सात सौ आठ घरों का हाउस टू हाउस सर्वे किया गया, जिसमें बारह करोड़ चौरानवे लाख पैंतीस हजार एक सौ उनतालीस लोग रहते हैं। और जो हमने आपको बताया कि इसमें हम कोमॉर्बिडिटी के बारे में भी पूछ रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो इसमें जो आंकड़े निकल कर आ रहे हैं तो आठ लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ तिरानवे शुगर के मरीज हमको इसमें मिले हैं, दो लाख अड़तीस हजार दो सौ अड़तीस हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हमको मिले हैं, अठारह हज़ार अठारह कैंसर के मरीज भी मिले हैं। हृदय रोग से जो ग्रसित हैं, ग्रस्त हैं, वैसे हमको चौवन हज़ार दो सौ सैंतालीस लोग मिले हैं सर्वे में। जिनको किडनी से संबंधित कोई समस्या है, ऐसे भी हमको सोलह हज़ार आठ सौ उन्यासी लोग मिले। और इन सभी को हमारी टीम ने सावधान किया कि आप में कोमॉर्बिडिटी है तो आपको सतर्क रहना बहुत ही आवश्यक है, आपको संक्रमण न होने पाए इसलिए सावधान रहें, सतर्क रहें। जब तक बहुत आवश्यकता न हो तो बाहर न निकलें और अगर बाहर निकलना पड़ता ही है तो पूरी सावधानी बरतें। अपने हाथ को साबुन पानी से बार-बार धोते रहें, अपने मुंह और नाक को फेस कवर से ढकें, मास्क इस्तेमाल करिए, गमछा इस्तेमाल करिए, रुमाल इस्तेमाल करिए, दुपट्टा इस्तेमाल करिए, लेकिन अपने मुंह और नाक को सार्वजनिक स्थलों पर ढकिए और सामाजिक दूरी बनाइए, दो गज की दूरी, छः फीट की दूरी। कहीं भी आप जाएं, सार्वजनिक स्थल पर जाएं या अपने घरों में भी, जब हम अपने बड़े बुजुर्गों के पास जाते हैं या हम किसी गर्भवती महिला के पास जाते हैं, उससे हमको वार्तालाप करना है, या जो लोग पहले से बीमार हैं, जिनको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, किडनी की बीमारी है, हार्ट की बीमारी है, कैंसर है।
तो प्रदेश के हालात को लेकर यहाँ जानकारी दे रहे थे अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन। चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। जया बच्चन को छोड़कर पूरा बच्चन परिवार जो है corona positive पाया गया है। जी हां, ऐश्वर्या और आराध्या की रिपोर्ट भी अब पॉजिटिव आई है। अमिताभ और अभिषेक पहले से ही corona positive है। फिलहाल अमिताभ बच्चन की हालत जो है स्थिर बताई जा रही है। बीएमसी ने अमिताभ बच्चन के बंगले जलसा को पूरी तरीके से सील किया है। हालांकि अभिषेक बच्चन ने अपने फैंस से कहा है कि घबराएं नहीं। आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन ने अपने COVID19 पॉजिटिव होने के बाद जो है Twitter के जरिए ये जानकारी जो है अपने फैंस से शेयर की थी और उन्होंने बताया था कि वो कोविड पॉजिटिव हैं। साथ ही साथ उन्होंने बोला था कि परिवार के लोगों का भी टेस्ट हुआ है, रिपोर्ट आना बाकी था, लेकिन जैसे जैसे रिपोर्ट सामने आई, पहले अभिषेक पता चला कि corona positive है और पहले जानकारी कुछ ऐसी आ रही थी कि आ, अमिताभ बच्चन और अभिषेक बच्चन ही corona positive है, लेकिन अब ऐश्वर्या राय बच्चन और आराध्या की रिपोर्ट भी corona positive आई है, लेकिन जया बच्चन की रिपोर्ट जो है वो नेगेटिव आई है। अमिताभ बच्चन ने अपने Twitter के जरिए उन लोगों को भी कहा था कि जो 10 दिन तक हमसे संपर्क में आए हैं वो भी अपना टेस्ट करा लें और वो भी सरकार को इस बात की जानकारी दे, क्योंकि ऐसे में ये संक्रमण जो है वो यूँ ही फैलता है। अगर आप कांटेक्ट में आए हैं, अगर आप दस दिनों के भीतर आपने अमिताभ बच्चन से मुलाकात की है, जो उनके करीबी हैं, उनके लिए ये बातें अमिताभ बच्चन ने Twitter में लिखी थी कि 10 दिनों के भीतर जिन्होंने भी हमसे मुलाकात की है उनसे आग्रह करता हूं कि वो भी अपनी कोरोना टेस्ट करवा लें एहतियात के तौर पर। कल जैसे ही ये खबर Twitter पर शेयर की, अमिताभ बच्चन ने लगातार शुभकामनाएं, ये दुआएं मांगने मांगने लगे लोग कि वो जल्द ही स्वस्थ हों, क्योंकि लगातार हमने देखा है किस तरह से अमिताभ बच्चन जो है फिल्म की शूटिंग के दौरान भी जब घायल हुए थे उसके बाद भी एडमिट हुए थे। कई बार कई सिचुएशन में अमिताभ बच्चन की तबीयत जब ख़राब हुई है और वो एडमिट हुए हैं, पूरा देश उनके लिए दुआ मांगता है कि वो जल्द से जल्द स्वस्थ हों। और कल भी कुछ इस तरह के ट्वीट्स जो हैं रिप्लाई में सामने आ रहे थे, जो खुद अमिताभ बच्चन ने गीत गाया है, वक्त है गुजर ही जाएगा, इसे लेकर भी अमिताभ बच्चन को कहा जा रहा था कि ये भी वक्त है गुजर जाएगा, और हौसला देने की कोशिश की जा रही थी कि जल्द सब कुछ ठीक होगा और सदी के महानायक फिर से एक बार हमारे बीच हमें एंटरटेन करते नजर आएंगे। और चलिए आपको तस्वीरें दिखाते हैं जिसमें अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन या पूरे परिवार के लिए सलामती के लिए कह सकते हैं कि दुआ कर रहे हैं लोग। लखनऊ, वाराणसी, बाराबंकी, भोपाल, उज्जैन की ये तस्वीर देखिए। खबर जैसे ही रात में Twitter पर आई, खुद अमिताभ बच्चन ने Twitter पर ये जानकारी शेयर की, उसके बाद से ही लगातार देश भर में कह सकते हैं कि लोग जो हैं वो दुआ करने लगे कि जल्द से जल्द अमिताभ बच्चन जो है वो ठीक हो जाए, स्वस्थ हो जाए। और जिस तरीके से इस कोरोना काल में बॉलीवुड की तरफ से जब दो तीन ऐसे सॉन्ग बने हैं जो बहुत मोटिवेट करने वाले हैं, चाहे तो हमारे coronawarriors के लिए हो या फिर वक्त जो है गुजर जाएगा, ये एक ऐसा सॉन्ग था जिसने सबको मोटिवेट किया कि आखिरकार ये पल है और पल आया है तो ये भी गुजर जाएगा। एक
शहरों में
बार फिर से आपको लखनऊ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में लिए चलते हैं। ACS होम अवनीश अवस्थी क्या कुछ कह रहे हैं, सुनवाते हैं।
की जाएगी। एंटी लार्वल ट्रीटमेंट, फॉगिंग, बाकी सब जो कार्य है वो भी सभी जगह सुनिश्चित किया जाएगा। उद्योग में जहां पर उद्योग चलेंगे वहां कोविड हेल्प डेस्क जरूर बना लिया जाए, जिससे कोविड के प्रति जागरूकता फैलती रहे। पल्स ऑक्सीमीटर और इंफ्रारेड थर्मामीटर और सुरक्षा के लिए सैनिटाइज़र और ग्लव्स और मास्क का अरेंजमेंट भी वहां पर रहे। यह भी देख लिया जाए कि अस्पताल में जो अस्पताल हैं, कोविड हॉस्पिटल्स हैं, नॉन कोविड हॉस्पिटल्स हैं, उनमें ऑक्सीजन का कम से कम 48 आवर्स का बैकअप रहे। अस्पतालों में ऑक्सीजन की पूरी व्यवस्था सुनिश्चित करने का भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने निर्देश दिया है। ये जो दो दिन की जो है पूरा कैंपेन चलेगा शनिवार और इतवार को, इसमें एक्सप्रेसवे, हाईवे, पीडब्ल्यूडी के सड़क, डैम, बाढ़ से संबंधित तटबंध, इन सब के निर्माण या मरम्मत के किसी भी कार्य में कोई बाधा नहीं रहेगी, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा और वर्षा के कारण कहीं जल भराव ना हो, यह कार्य भी सुनिश्चित किया जाएगा। मुख्यमंत्री जी ने यह भी कहा है कि ये COVID19 का जो पूरा कैंपेन है, इसका व्यापक प्रचार प्रसार किया जाए, लोगों को मास्क के लिए जागरूक किया जाए और मास्क जीवन का हिस्सा बनाते हुए हाथ धोने की जो प्रथा है, साबुन से हाथ धोने की प्रथा है, कम से कम 20 सेकंड, उस चीज़ को इंश्योर किया जाए कि बच्चे से लेकर बड़े और बूढ़े तक इसको इंश्योर करेंगे। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि जो सतहत्तर हज़ार राजस्व ग्राम हैं उसमें स्वच्छता का विशेष अभियान, फॉगिंग और नौ हज़ार जो नगरीय वार्ड हैं उनमें फॉगिंग जरूर कराई जाए। प्रधानों से, ग्राम प्रधानों से संवाद स्थापित करके विशेष सफाई अभियान ग्रामीण क्षेत्रों में अवश्य ऐसा किया जाए कि ग्रामों में जो आबादी है, जो टोले हैं, जहां पर भी कहीं पानी इकट्ठा है उसको दूर किया जाए। मुख्यमंत्री जी ने COVID19 के रोकथाम के लिए पूरे प्रदेश में जो घर घर सर्वे चल रहा है उस कार्य को भी जो है उसकी समीक्षा की है। लगभग एक लाख चालीस हज़ार से अधिक सर्वे टीम प्रदेश में निकली हुई है। इस पर भी विशेष ध्यान देते हुए, जागरूकता बढ़ाते हुए लोगों को आइडेंटिफाई करने का, घर घर अभियान में उनको आइडेंटिफाई करके आगे ले जाने का कार्य भी किया जा रहा है। टिड्डी दल पर विशेष नियंत्रण का आदेश दिया है। कुछ तीन चार पाँच जनपदों में जो है टिड्डी दल देखने को कल मिला था। कृषि विभाग ने स्थानीय प्रशासन, फायर ब्रिगेड और बाकी लोगों के साथ प्रभावी रूप से इस दल को आ, समाप्त करने की कार्रवाई की है। कुछ जनपदों में जहां कहीं रात बेरात में पेड़ों पर ये बैठे हैं वहां पर भी स्प्रे करके इनको मारा भी गया है और व्यापक मात्रा में इसके प्रकोप को समाप्त किया गया है। लेकिन अलर्ट जारी है, चूँकि कुछ बाहर के राज्यों से ये दल अभी निरंतर आ रहे हैं, इसलिए ये कार्रवाई इसके रोकथाम की लगातार चलती रहेगी। टेस्टिंग क्षमता को बढ़ाकर पूरे देश में अग्रणी बनाने के लिए पचास हज़ार तक की टेस्टिंग का निर्देश दिया गया है। आपको मालूम है कि टेस्टिंग कल उनतालीस हज़ार छः सौ तीन हुई है, तो इसमें आरटीपीसीआर की टेस्टिंग जो मेडिकल कॉलेजेस में या बाकी नए जो लैब्स हैं उनमें कम से कम टारगेट ये रखा गया है कि टेस्टिंग का अच्छा उनतालीस हज़ार छः सौ तेईस है, छः सौ तीन नहीं, छः सौ तेईस है। तो टेस्टिंग के लिए थर्टी थाउजेंड का टारगेट R T P C R से रहेगा। इसके अलावा जो ट्रूनेट मशीन्स हैं और जो एंटीजन टेस्ट हैं उनसे भी जो है टेस्टिंग कराकर उसको आगे बढ़ाया जाएगा। मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट के अपर मुख्य सचिव द्वारा बताया गया कि अब जो है पंद्रह लैब ऐसी हैं जहां एक हज़ार से टेस्ट ज़्यादा प्रतिदिन हो रहे हैं। ये उस बैकग्राउंड में है कि एक समय था जब केजीएमयू में सिक्सटी टेस्ट पर डे केवल होता था इस पूरे कोविड कैंपेन की शुरुआत में। आज मेडिकल कॉलेजेस में पंद्रह ऐसे मेडिकल कॉलेजेस हैं जहां एक हज़ार से ज़्यादा टेस्ट एक दिन में हो रहे हैं। सबसे ज़्यादा टेस्ट पूरे प्रदेश में चार हज़ार सात सौ सड़सठ कल केजीएमयू में हुए हैं। और ये भी खुशी की बात है कि जो यहाँ पर लोहिया अस्पताल है उसमें भी जो है कल दो हज़ार कल जो लोहिया अस्पताल है उसमें भी दो हज़ार से अधिक टेस्ट किए गए हैं, जो एक उनके लिए भी, लोहिया अस्पताल के लिए भी एक माइलस्टोन है। हम ये भी बताना चाहेंगे कि अलीगढ़ में मेडिकल कॉलेज में, वाराणसी में बीएचयू के मेडिकल कॉलेजेस में, मेरठ के मेडिकल कॉलेजेस में, एसजीपीजीआई में, गोरखपुर के आरएमआरसी में, बीआरडी मेडिकल कॉलेज में, इटावा सैफई के मेडिकल कॉलेज में, आगरा के मेडिकल कॉलेजेस में, जी जीएसवीएम कानपुर के मेडिकल कॉलेज में, जिम्स नोएडा के मेडिकल कॉलेज में और एनआईबी नोएडा में जो भारत सरकार का इंस्टीट्यूशन है, सब में अच्छी संख्या में जो है टेस्ट हो रहे हैं। और इन टेस्ट के बूते प्रदेश में अब एवरेज चालीस हज़ार से अधिक टेस्ट हो रहे हैं, जिसको अब मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि इसको पचास हज़ार तक ले लिया जाए। गोरखपुर को मंडलायुक्त को उनके मंडल के जनपदों में रोकथाम और कोविड नाइन्टीन के रोकथाम और संचारी रोगों के रोकथाम हेतु प्रभावी मॉनिटरिंग करने का निर्देश दिया गया है। बिना लक्षण वाले मरीजों को कोविड नाइन्टीन के एल वन हॉस्पिटल में भर्ती कराया जा रहा है। कानपुर नगर, देवरिया, कुशीनगर, बलिया व वाराणसी में विशेष सतर्कता बढ़ने का बढ़ाने का निर्देश दिया गया है और ग्राम और वार्ड स्तर पर पल्स ऑक्सीमीटर का विशेष रूप से प्रयोग करने का निर्देश दिया गया है। अब तक जो प्रदेश में पल्स ऑक्सीमीटर हैं उनका लगभग एक लाख से अधिक पल्स ऑक्सीमीटर प्रदेश में, ग्रामों में, शहरों में, अस्पतालों में, इंडस्ट्री में सभी जगह जो है प्रोवाइड फॉर कर दिए गए हैं। ये अपील की जाती है कि कोई भी व्यक्ति यदि जरा भी वो सेंसिटिव है, यदि जरा भी उस पर ऐसा लगता है कि उसकी चेकअप कराना है तो थर्मल स्कैनर से टेम्परेचर तो चेक होना ही चाहिए, लेकिन अगर ऑक्सीजन का लेवल चेक हो जाएगा तो काफ़ी हद तक ये पता तुरंत लग जाएगा कि क्या उसका ऑक्सीजन का लेवल 96 से 97 परसेंट से कम तो नहीं है, और यदि कम है तो तुरंत उसको मेडिकल अटेंशन की आवश्यकता है। तो पल्स ऑक्सीमीटर का सदुपयोग पूरे प्रदेश में हो। काफ़ी मात्रा में पल्स ऑक्सीमीटर पूरे प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग द्वारा, पंचायती राज विभाग द्वारा, नगर विकास द्वारा, उद्योग विभाग द्वारा, अन्य विभागों द्वारा बांटे भी गए हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने यह भी कहा है कि स्वास्थ्य मंत्री जी सभी सीएमओ से संवाद स्थापित करेंगे और माननीय चिकित्सा शिक्षा मंत्री जी यानी वित्त मंत्री जी मेडिकल कॉलेजेस से भी संवाद स्थापित करेंगे। इसके अलावा हम ये आपको बताना चाहेंगे कि इस पूरे अभियान में पिछले दो दिन में जो 850 फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ हैं, पैंसठ नई गाड़ियाँ हैं, कुल मिलाकर 915 फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को 75 जनपद के छिड़काव के लिए लगाया गया है। 55 मुख्य अग्निशमन अधिकारी, तिरपन एफएसओ रैंक के अधिकारी यानी निरीक्षक स्तर के अधिकारी और चौरासी एसआई रैंक के अधिकारी, साढ़े चार हजार फायरमैन और लीड फायरमैन और चालकों को लगाकर ये फायर डिपार्टमेंट का पूरा अभियान चल रहा है। कल फायर डिपार्टमेंट ने पाँच सौ इकसठ हॉटस्पॉट्स पर 698 संवेदनशील स्थलों पर, सत्रह सौ तिरानवे बाजार स्थलों पर, लगभग 2000 आवासीय स्थलों पर और 2006 अन्य स्थलों को मिलाकर 7000 से अधिक सात हज़ार अट्ठावन स्थानों पर सैनिटाइजेशन किया है। सोडियम हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन का जो है उपयोग किया गया है। यह इंश्योर किया जाना चाहिए कि सोडियम हाइपोक्लोराइड जहां भी छिड़का जाए, कोई भी व्यक्ति के ऊपर ना छिड़का जाए, कोई भी जानवर के ऊपर ना छिड़का जाए, न ही कोई इलेक्ट्रिकल कनेक्शन के ऊपर छिड़का जाए। इसका विशेष ध्यान लोग करेंगे, ये भी अपील की जाती है। और ये फायर का पूरा जो अभियान है आज भी चलेगा। तो ये दो दिन का अभियान जो है चल रहा है। हमारे अपनी विधानसभा के सामने जो है फायर ब्रिगेड के लोगों ने एक पूरा अभियान चलाया है और इस अभियान के तहत जो है पूरी सतर्कता बरती गई है और प्रदेश के जो मुख्यालय है विधानसभा, वहाँ लखनऊ में इस अभियान की शुरुआत भी की गई थी। हम ये भी आपको बताना चाहेंगे कि इसके साथ साथ जो पूरे प्रदेश में जो पूरी व्यवस्था वित्त विभाग मॉनिटर कर रहा है और हमारे अपर मुख्य सचिव वित्त मॉनिटर कर रहे हैं, उसके अनुसार कुल मिलाकर पिछले 10 दिन में तीन करोड़ इकतीस लाख ट्रांजैक्शंस यानी बैंक और बैंकिंग करस्पॉन्डेंट के ट्रांजैक्शंस हुए हैं और बैंकों के माध्यम से पैंतालीस लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ छियासी forty five thousand one hundred eighty six crore रुपया जो है ड्रॉ किया गया है विभिन्न खातेदारों द्वारा। जो बैंकिंग करस्पॉन्डेंट हैं, जो गांव-गांव जाकर घर पर जो है लोगों से मिलकर बैंकिंग सुविधा देते हैं, तो वो करीब एक लाख पाँच हज़ार एक करोड़ पाँच लाख ट्रांजैक्शंस हुए हैं और बैंकिंग करस्पॉन्डेंट्स के माध्यम से ही जो छोटे छोटे अमाउंट्स ड्रॉ करते हैं, अट्ठाईस सौ सत्ताईस यानी दो हज़ार आठ सौ सत्ताईस जो है करोड़ रुपया ड्रॉ हुआ है एक जुलाई से दस जुलाई तक। इसके अलावा ब्रांचेस के माध्यम से भी जो है लगभग एक करोड़ दस लाख ट्रांजैक्शंस में छत्तीस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ रुपया जो है ड्रॉ किया गया है। तो काफ़ी हद तक बैंकिंग व्यवस्था भी काफ़ी सुचारू रूप से चल रही है और बैंकों के माध्यम से जो कार्य हो रहा है उस कार्य से ये देखने को मिलता है कि काफ़ी हद तक जो वित्तीय व्यवस्था है उसमें भी सुधार हुआ है और बैंकों से लोग काफ़ी मात्रा में अपनी धनराशि का आदान प्रदान भी कर रहे हैं। गृह विभाग के माध्यम से जो पुलिस विभाग की एफआईआर दर्ज हुई हैं, तिरानवे हज़ार सात सौ सत्तावन एफ I R दर्ज हुई हैं, दो लाख चौंतीस हज़ार लोगों के विरुद्ध एफ I R दर्ज की गई है, करीब बासठ हज़ार चार सौ पैंतीस वाहन सीज किए गए हैं और आज तक तैंतालीस करोड़ सत्तर लाख रुपया जो है ये पैसा भी अब तक जमा कर दिया गया है। फेक अकाउंट्स में सत्रह सौ छियासी मामलों को संज्ञान में लिया गया है। कल तीन हज़ार सात सौ पचहत्तर हॉटस्पॉट्स में आठ सौ छप्पन थानों में नौ लाख छियालीस हज़ार मकानों को शामिल करते हुए लगभग चौवन लाख हॉटस्पॉट के एरिया में कंटेनमेंट जोन में रह रहे हैं। हिदायत यह है कि जो भी लोग कंटेनमेंट जोन में हैं वो अपने कंटेनमेंट जोन में रहें और वो बाहर ना निकलें और जब तक कि उनके यहाँ कंटेनमेंट जोन का वजूद ख़त्म नहीं हो जाता उनको सुरक्षित अपने जोन में रहना आवश्यक होगा। इसके साथ साथ ये पूरे प्रदेश में जो है दुग्ध की वितरण की व्यवस्था, फल सब्जी वितरण की व्यवस्था, प्रोविजन स्टोर से डिलीवरी की व्यवस्था, ये सभी सुचारू रूप से चल रही हैं। राशन कार्डों के माध्यम से पूरे प्रदेश में वितरण खाद्यान्न का बहुत ही सुचारू रूप से चल रहा है और प्रदेश अग्रणी है राशन के वितरण में और कई चरणों में जो है अलग-अलग योजनाओं के अंतर्गत राशन का वितरण सुनिश्चित कर दिया गया है। पुनः इस अवसर पर मैं कहना चाहूँगा कि प्रदेश सरकार में माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये निर्णय लिया है कि अगले वीकेंड पर भी शनिवार और इतवार को इकोनॉमिक एक्टिविटी बाधित न करते हुए, बाकी चीज़ों को बाधित न करते हुए सोशल एक्टिविटी और जो भीड़ इकट्ठा करने की जो चीज़ है उस पर जो है निर्णय लिया है कि लोगों को जागरूक करते हुए उन चीज़ों को अवॉइड किया जाए और इसलिए ये बहुत एक अच्छा अभियान शुरू किया गया है जिससे कि पाँच दिन पूरा कार्य होगा, पाँच दिन बाजार खुलेंगे, पाँच दिन सभी ऑफिस खुलेंगे, पाँच दिन पूरी व्यवस्था होगी, लेकिन शनिवार इतवार को बैंक तो खुलेंगे, शनिवार को इतवार को उद्योग तो खुलेंगे, लेकिन किसी भी रूप में जो है सोशल एक्टिविटी नहीं होगी, बाजार बंद रहेंगे, लोगों का मिलना जुलना कम रहेगा, लोग अपने घर में ज़्यादा रहें, यही अपील की गई है। धन्यवाद, जय हिंद।